मेरे प्यारे देशवासियों देव भूमी उत्राखन की कुछ माताओं और बहनों ने जो पत्र मुझे लिखे हैं वो भावुक कर देने वाले हैं। उन्होंने अपने बेटे को अपने भाई को खूब सारा आशिरवात दिया है। उन्होंने लिखा है कि उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की थी। कि हमारी सांसकुरुदिक धरोहर रहा भोजपत्र उनकी आजिविका का साधन बन सकता है। आप सोच रहे होंगे कि या पूरा माजरा है क्या। साथ्यों मुझे ये पत्र लिखे हैं चमोली जिले की नीती माना गाटी की महला उने। ये वो महला हैं जिन्होंने पिछले साल अक्तूबर में मुझे भोजपत्र पर एक अनूठी कलाकृती भेंट की थी। ये उपहार पाकर मैं भी बहुत अभीबूत हो गया। आखिर हमारे हाँ प्राचीन कार्ट से हमारे शास्त्र और ग्रंत इनी भोजपत्रों पर सहजे जाते रहें। महाभारत भी तो इसी भोजपत्र पर लिखा गया था। आख देव भूमी की ये महलाए इस भोजपत्र से बेहद ही सुन्दर सुन्दर कलाकृतिया और स्मृति चीन बना रही है। माना गाउं की यात्रा के दोरान मैंने उनके इस यूनिक प्रयास की सरहना की थी। मैंने देव भूमी आने वाले परियटकों से अपील की थी। वो यात्रा के दोरान जादा से जादा लोकल प्रोडक्स खरीदें। इसका वहाँ बहुत असर हुआ है। आज बोज पत्र के उत्पादों को यहां आने वाले तिर्थ्यात्री काफी पसंद कर रहे हैं। और इसे अच्छे दामों पर खरीद भी रहे हैं। बोज पत्र की है प्राचिन विरासत उत्राखन की महिलाओं के जीवन में खुशाली के नए-नए रंग भर रही है। राज सरकार महिलाओं को ट्रेनिंग भी दे रही हैं। राज सरकार ने भोज पत्र की दुरलब पजात्यों को समरक्षित करने के लिए भी अभ्यान शुरू किया है। जिन छेत्रों को कभी देश का आखरी छोर माना गया था। उन्हें अब देश का प्रथम गाउं मानकर विकास हो रहा है। ये प्रयास अपनी परंपरा और संस्कृति को संजोने के साथ आर्थिक तरक्री का भी जर्या बन रहा है। झाल झाल